हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Namrata Namrata's cooking diary में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपसे बचे हुए चावल से बना बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसमें हम बहुत सारी सब्जियाँ यूज करेंगे तो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगा ये। तो ट्राई ज़रूर करें रेसिपी को। तो चलिए देख लेते हैं हम इसे कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए हमने लिया है एक कप बचा हुआ चावल। आप इसे फ्रेश चावल से भी बना सकते हैं। पहले हम इसे मैश कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, चावल को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। आप चाहें तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो इधर हमने तीन उबला हुआ आलू लिया है, जिसको हमने छील करके मैश कर लिया है। और हमने लिया कुछ सब्जियां। तो एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक काट करके लिया है, तो प्याज डाल देंगे इसमें। और हमने लिया है कैप्सिकम, एक छोटा साइज़ का कैप्सिकम को हमने बारीक काट के लिया है। और हमने एक गाजर लिया है ग्रेट करके इस तरह से। आप चाहें तो कोई और भी सब्जी इसमें ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। वन फोर्थ छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट डाल देंगे। और हमने लिया है लहसुन, चार पाँच कली लहसुन को इस तरह से हमने ग्रेट करके लिया है। और मिर्च डाल देंगे, आप अपने टेस्ट के अनुसार मिर्च डालें। अब हम इसमें कुछ मसाला डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच ओरिगेनो, चिली फ्लेक्स एक चौथाई छोटी चम्मच। यहाँ पे हमने हरी मिर्च और चिली फ्लेक्स दोनों यूज किया है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। और हमने लिया है मैदा, तो आधा कप हमने मैदा लिया है। ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें डालेंगे। तो पहले आधा मैदा डाल करके हम इसे मिक्स करते हैं, अगर ज़रूरत लगा तो और डालेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले। ये अभी थोड़ा गीला है तो थोड़ा मैदा और डालेंगे हम और इसे मिक्स करेंगे। जब तक ये अच्छे से डो की तरह नहीं बन जाए तब तक हम इसमें मैदा डाल के मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से डो की तरह बन गया है और लगभग मैदा हमने यूज कर लिया है आधा कप। अब हम थोड़ा सरफेस पे मैदा डस्ट कर लेंगे और हम डो से एक बड़ा सा लोई ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसको राउंड शेप में हमें डालना है। इस तरह से हम दबा दबा के इसको राउंड शेप का कर लेंगे, एक रोटी के आकार का। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। तो थोड़ा थोड़ा मैदा डस्ट करते जाएंगे और इसे हम दबा दबा के चपटा करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इतना बड़ा फैला लिया है इसे। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो इसे हम ट्रायंगल शेप में काट रहे हैं, आप चाहें तो कोई भी शेप में काट सकते हैं इसे, या आप इसे छोटा छोटा टिक्की बना करके भी फ्राई कर सकते हैं। उस तरह से भी बहुत ही टेस्टी बनेगा ये। तो इस तरह से हम काट लेते हैं इसको। ये देखिए सारे को हमने काट लिया। हम इसे उठा के एक प्लेट में रख लेंगे।
ये देखिए हमने सारा काट लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने तेल लिया है गरम करके, सरसों का तेल लिया है हमने। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है हम इसमें डालेंगे जितना आ सकता है इसमें, और इसे हम फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से। फ्लेम हमारा मीडियम पे रहेगा। मीडियम फ्लेम पे हम दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे इसे। दोनों तरफ से पलट पलट के हम फ्राई कर लेंगे। जैसे ही हमारा ये फ्राई हो जाता है तो हम इसे निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। कि आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और क्रिस्पी लग रहा है देखने में ही। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें रेसिपी को, और रेसिपी अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ।